जो दुश्मन कभी आपको इतना तंग किया करता था, वो दुश्मन आज होगा आपके काबू में, आपकी मुट्ठी में, इस नींबू से वशीकरण के साथ। आज हम आपको बता रहे हैं Nimbu Se Dushman ka Khatma. नींबू के साथ करें किसी भी दुश्मन को अपने शिकंजे में। दोस्तों, आप सबका इस YouTube channel LoveGuruMk में स्वागत करते हैं और आज जो आपको तरीका बता रहे हैं, जो उपाय हम आपके लिए लेकर आए हैं, वो एक ऐसा तरीका है जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है अगर आप हैं परेशान अपने दुश्मन से। कहते हैं अगर कोई व्यक्ति बिना किसी बात के आपसे शत्रुता रखता है और आपकी शत्रुता में वो आप पर जादू टोने या कोई गलत छावा डलवाता है, तो आप कुछ उपाय ऐसे कर सकते हैं जो उसका बहुत कुछ बिगाड़ सकते हैं। जी हाँ, आज हम आपको आपको दुश्मन के खिलाफ करने वाला एक उपाय ऐसा बताएंगे जो आपके दुश्मन की काया पलट कर देगा और आपके दुश्मन को आपके सिकंजे में ला देगा। जो दुश्मन आपके साथ कभी लड़ाई झगड़े किया करता था, आज वो खुद आपसे माफ़ी मांगेगा। लेकिन दोस्तों, हमारे YouTube channel की तरफ से एक हिदायत है आप सबको कि इन उपायों को इस्तेमाल किसी गलत काम के लिए बिल्कुल ना करें, किसी का बुरा करने के लिए बिल्कुल ना करें। ना ही हमारा YouTube channel इस तरह ही आपको कोई हिदायत देता है। आप खुद इसके इस चीज़ के ज़िम्मेवार होंगे अगर आप किसी को बुरा करते हैं। दोस्तों, अब मैं आपको कुछ वो तरीके बता रहा हूँ, जैसे कि दोस्तों आप काफ़ी समय से बहुत परेशान हो चुके हैं अपने दुश्मन से। आपके साथ दोस्तों आपके दुश्मन इस प्रभाव से आपको तंग कर रहा है कि आपको समझ में नहीं आ रहा। आपका दुश्मन जो पहले कभी आपका मित्र बना करता था, आप दोनों के पास में दोस्तों बहुत ही गहरी दोस्ती थी। अब दोस्तों वो दोस्ती अब दुश्मनी में बदल गई। वही दुश्मन अब आपके बिजनेस को हड़प रहा है, आपके घर पे काला जादू करवा रखा है, या फिर दोस्तों तरह तरह के तरीके टोटके आपके ऊपर अपनाता रहता है वो मित्र बनकर। लेकिन अब उससे छुटकारा पाना है तो ये उपाय आपकी ज़िंदगी के लिए बहुत ही खास है, इसे ज़रूर अपनाइएगा और इसके इस्तेमाल से आपकी काया पलट कर देगा। Dushman Ko Pagal Karne ka Totka, दुश्मन का होगा नाश शत्रुनाशक उपाय टोटकों से। दोस्तों, एक दिन में होगा दुश्मन का खात्मा। दुश्मन को अपने शिकंजे में करने के टोटके, दुश्मन को बर्बाद करने का यह तरीका आपकी ज़िंदगी में इस कदर हावी होगा कि आपका दुश्मन कभी तंग नहीं करेगा। इसका उपाय इस प्रकार है कि इसके लिए आपको चालीस दाने तो अक्षत और काली उड़द के साबुत अड़तीस दाने लें और उन्हें एक अपने दोस्तों गड्ढा बनाकर उसमें डालने हैं। अगर आप अपने बिजनेस को लेकर परेशान हैं, दुश्मन को बर्बाद करने का यह टोटका काफ़ी हद तक आपको प्रभावशाली है। और इतना करने के बाद आप एक नींबू लेना है, जैसे कि Nimbu Se Dushman ka Khatma है तो नींबू लेना है, उस नींबू पर अपने दुश्मन का नाम लिखकर अपने नींबू के गड्ढे में निचोड़ देना, बीच से चाकू से बीचों बीच काटना है ना, जहाँ पर नाम लिखो वहाँ से।
अब इसके बाद ध्यान रहे कि जब आप अब नींबू निचोड़ रहे हो तो उस वक्त आप उस व्यक्ति का नाम लेते रहें जिसने आपको भी तंग कर रखा है, जिसको आप अपने इशारों पर चलाना चाहते हैं, जो आपकी जानी दुश्मन बना हुआ है। कहा जाता है कि ये उपाय करने से वो आपके पीठ पीछे से आपके खिलाफ कभी साजिश नहीं रच पाएगा और अगर वह आपका बुरा करना चाहेगा तो उसका ही बुरा हो जाएगा। ये माँ देवी के आशीर्वाद से एक ऐसा सरल उपाय है जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है, जो आपके कार्यों में आ रही जितनी भी बाधाएं हैं अगर दुश्मन की तरफ से आ रही हैं तो वो सब रुक जाएंगी, आपका काम बनना शुरू हो जाएगा। शत्रुनाशक उपाय करें घर बैठे, आपका काम बड़ी आसानी से बनेगा। एक काली मिर्च के कार्य हैं, ये एक नींबू के कार्य हैं जो आपका कायापलट करने के लिए तैयार हैं। उम्मीद है दोस्तों अगर ये उपाय आप ज़िंदगी में अपनाते हैं तो शत्रुनाशक उपाय आपके काफ़ी हद तक प्रभावशाली आपके लिए साबित होंगे और इनसे आपका काम जरूर बनेगा। shatru ka nash, Nimbu se Dushman ka Nash कैसे करें, इसके बारे में हमने आपको बताया। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी और दोस्तों इस तरह की कुछ और वीडियोस देखने के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। हम आपको कुछ और उपाय टोटके बताते रहेंगे समय समय पर। पसंद आई हो वीडियो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।